पश्चिम बंगाल में होने जा रहे पंचायत चुनाव को लेकर वॉइस आपकी आवाज़ ने एक कार्यक्रम आरंभ किया है जनता के समक्ष, जो राजनीतिक नेताओं से बातचीत का कार्यक्रम। इसी दौरान हमारी इस चैनल की ओर से जनताओं को स्वागत है और मैं इस समय अजय जायसवाल जी के समक्ष हैं, जो अभी उम्मीदवार भी हैं, इस समय उनसे बातचीत करते हैं और आपको हमारी चैनल की ओर से स्वागत है।
नमस्कार, धन्यवाद।
और इस चुनाव में आपका रणनीति क्या है और उम्मीदवारी में खड़े हुए हैं, अगर आप इस आरएसपी पार्टी से जीत के विजय होके जाएंगे तो जनता को क्या सेवा करने की उम्मीद रखे हैं?
मैं उम्मीद ये किया हूँ कि अपने गांव में जो मतलब समस्याएं हैं, जो ये पाँच साल में जो समस्या देखने को मिला, जो इससे पहले जो पंचायत थी कुछ काम नहीं किए वो, और जिससे नाली का पानी रोड पे बहता है। और मेरा कोशिश यही रहेगा अगर मैं जीतता हूँ तो अच्छा से अच्छा काम करने के लिए और सबके साथ गांव का विकास करने के लिए और जितने लोग हमारे गांव वासी हैं सबको साथ लेके चलने के लिए, क्योंकि इससे पहले भी दस साल मैं ग्राम यूनियन सेक्रेटरी था, तो उस समय भी आरएसपी का ही पंचायत थी, वहाँ पे अशोक श्री अशोक अग्रवाल जी थे, तो उस समय हमने काम किया, बहुत बेहतर काम किया। और उस समय जब ये नरेगा काम निकला था, शुरुआत में हम ही से निकला था और हम ही लोगों ने किया इसका सब, ठीक है। तो उस समय हमने काम इतना बढ़िया किया था कि सबको असुविधा नहीं था। पर जब पाँच साल फिर दूसरी पंचायत कांग्रेस की आई, फैमिली बर्मन आई थी, तो काफ़ी मतलब अभी आलोचना भी हो रहा है कि काम उसने उन्होंने किया नहीं, और हमारे घर के सामने जो नाली है वो पानी रोड पे ही बहता है। तो मैं कोशिश करूँगा कि जितना बेहतर से बेहतर काम हो, अच्छा काम हो, हम लोग को काम करेंगे। और अभी की जो राजनीति के माहौल जो दिखाई दे रहा है, इसमें तो हम कोशिश करेंगे कि जितना बेहतर परिणाम हमारी पार्टी ला सके, क्योंकि यहाँ पे जिस हिसाब से चल रहा है, कंपटीशन चल रहा है हर पार्टी हर दल की तरफ से कि हम बेहतर करेंगे। और कुछ जगह पे हमारे जो विरोधी पार्टी हैं वो भी मीटिंग कर रहे हैं, मीटिंग में वो कह रहे हैं कि हमारा सत्ता है, हम लोग दूसरे दल का कोई भी जीत के आएगा तो उसको हम काम नहीं करने देंगे। तो मैं शायद उनसे ये कहना चाहता हूँ कि सरकार हमेशा बदलती है, कोई अस्थायी सरकार नहीं रहती है। इससे पहले चौंतीस साल हमारे वामफ्रंट का सरकार था, तो उस समय भी हमारे विरोधी थे, कांग्रेस थी, बीजेपी थी, बहुत सारी पार्टियां भी थी, जो क्षेत्रीय दल भी थी, तो उन सबको हम लोगों ने मिल के काम दिया, सब मिल के काम किए। तो अगर ये चीज़ अगर कोई कहेगा कि मेरी सरकार है, सिर्फ मैं काम करूंगा, उनको काम नहीं दूंगा, तो मेरे हिसाब से शायद वो, वो इससे बड़ा मूर्खता मूर्खतापूर्ण बात नहीं हो सकता है। क्योंकि राज्य सरकार जो है वो ये नहीं देखेगी कि फंड मैं किसको दे रही हूँ वो या दे रहा हूँ, फंड तो उस, उसको देगा जिस जो मतलब कि काम कर सके। अगर हमारे बी पंचायत या ग्राम Panchayat में पैसा आ रहा है, फंड आ रहा है, तो अगर हमारी इक्कीस पंचायतें हैं तो इक्कीस पंचायतें को मिलकर तो सबको तो बराबर समान ही काम मिलेगा। अब वो यहाँ तक कहते हैं कि रेसिडेंट तक हम नहीं देंगे, तो शायद मुझे तो समझ नहीं आ रहा है कि इनका कहने का अर्थ क्या है, पर जो भी हो रहा है अच्छा नहीं हो रहा है।
तो इसको जो रेसिडेंशियल नहीं दे बोल रहे हैं, इसको क्या समझते हैं आप?
तो ये तो लग रहा है कि पब्लिक को ये मूर्ख बना रहे हैं कि राजनीति में पब्लिक डर के हमें वोट दे और हमें जिताए फिर से। तो ये शायद उनकी मूर्खतापूर्ण बात है, क्योंकि ये आज के हमारे भारत के संविधान में ये ऐसा कुछ नहीं है कि जो रूलिंग पार्टी है वो सिर्फ अपने ही पंचायतों को, चाहे अपने ही M P M L A को ही देगी जहाँ से वो है, ऐसा कुछ नहीं है। जो मैं जानता हूँ इसके अनुसार ये होता है कि हमारे स्टेट लेवल में हो चाहे केंद्र में हो, जितनी भी पार्टियाँ जो भी सत्ता पे आती है वो सब पार्टियों को मिला के चलना पड़ता है और उनके विधानसभा केंद्र हो चाहे लोकसभा केंद्र हो चाहे Panchayat के वार्ड हो, हर जगह उनको काम दिया जाता है और फंड भी अवेलेबल किया जाता है।
जो इस चुनाव में जो Panchayat चुनाव हो रहा है, इसमें आपका आरएसपी पार्टी का रणनीति क्या है?
हमारे आर.एस.पी पार्टी की तरफ से रणनीति ये है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा अपना बहुमत से ला के हम फिर से एक नया अपना प्रधान गठन गठन करें और काम जो है, जो पाँच साल के अंदर काम सही से नहीं हुआ है उस काम को हम लोग सही तरीक़ा से करें और निष्पक्ष एक मतलब माहौल बनाए जिससे हर जगहवासी मिलजुल के रहें। जो आज मतलब एक कहीं कहीं ऐसी बात उठ रही है, जाति की बात उठ रही है, तो ये सब नहीं समझ में आ रहा है, क्योंकि ऐसा आज से चालीस साल के अंदर अंतराल में कभी नहीं हुआ था जो अब हो रहा है। तेईस तारीख को जब नॉमिनेशन का डेट दिया गया था क्या इलेक्शन कमिश्नर की तरफ से, उस समय जो कालचीनी ब्लॉक के अंदर हुआ, शायद ये चालीस साल के या चौंतीस साल के वामफ्रंट के राज में ऐसा नहीं हुआ था। ये पहले बार ऐसा हो रहा है कि हमारे कालचीनी में अशांति आ गया है। जो हम लोग निवेदन करेंगे सबसे कि हर दल से कि सब मिलजुल के जैसे भाईचारे का यार था उसी तरह भाईचारे का सब रहें यहाँ पे। बस ये इतनी हम लोग को सोच है।
जो अभी इस चुनाव हो रहा है, अब जनता का साथ में क्या उम्मीद जताते हैं, उनको क्या अपील करने चाहते हैं?
अब जितने भी उम्मीदवार खड़े हैं, अब तो जनता ही उनको देखे कि कौन उम्मीदवार किस काम के हैं, काम कर सकेंगे नहीं कर पाएंगे, क्योंकि हर कोई तो कहता है मैं ये करूँगा वो करूँगा, पर मैं मुझे जनता से यही अपील मैं करता हूँ और मुझे उम्मीद ये भी है कि जनता इस भरपूर सहयोग करेगी मेरी, क्योंकि <clears throat> जो काम करेगा जनता उसी के साथ रहेगी। और सिर्फ भाषण दे के और जिसको तिसको उम्मीदवार खड़ा कर दिए तो उसमें जनता, मैं जानता हूँ समझता हूँ कि जनता उनको सहयोग नहीं करेगी।
तो आप किस तरह से जीतेंगे इस चुनाव में? Panchayat चुनाव जो मायने रखता है, जो कि आ, आगामी विधानसभा लोकसभा में इसका काफ़ी ज़मीनी स्तर में इसका वैल्यू है, जिसको देखकर आप इस चुनाव में किस तरह से जीतेंगे?
इस चुनाव में मेरी रणनीति यही रहेगी कि जितना मैं जनता के साथ एक विश्वास ले सकूँ, कर सकूँ, हम उस पर कर सके, मैं उस हिसाब से उनसे लेके चलूँगा, बात करूँगा, अपना चुनावी रणनीति उसी हिसाब चलूँगा मैं और कोशिश करूँगा कि जितनी हो सके मैं जनता के साथ हमेशा खड़ा रहूँ।
एक देखा जाए इस पश्चिम बंगाल में चौंतीस साल बाम ने राज किया था। इस चौंतीस साल के दौरान बाम ने क्या विकास किया है और जयगांव का ये व्यापारिक केंद्र है और व्यापारिक केंद्र के लिए बाम सरकार ने इस चौंतीस साल में क्या कार्यक्रम किए हैं, क्या योजना लागू किया है, क्या कार्य किए हैं, उस विषय में पूरा खुलासा करिए।
चौंतीस साल के बाम के समय का जो हम लोगों ने काम किया है, काम तो बहुत सारा है। जैसे मान लीजिए जयगांव जयगांव एक पहले एक जंगल था, जहाँ पे बहुत गिने चुने लड़के लोग रहते थे और धीरे धीरे यहाँ पे विकास ये हुआ, बाम फंड जब यहाँ पे आया आरएसपी का जब यहाँ पे ये बना, यहाँ प्रधान बना, तब से जाके यहाँ पे इतना सारा काम हुआ कि जैसे मतलब मान लीजिए यहाँ पे झरना बस्ती नहीं था, झरना बस्ती बाम ने बसाया, वो आरएसपी की देन थी। गुआबाड़ी जहाँ तक मुझे याद है, गुआबाड़ी भी आरएसपी का ही then है, जो वहाँ पे आज इतने संख्या में लोग रहते हैं वहाँ पे। आज जहाँ वहाँ पे तीन चार वार्ड वार्ड पड़ता है, वो टोटल आरएसपी का then है, बाम का then है, जो आज वो बसाया गया, एक गांव बसाया गया। नीचे जो जो ताला बस्ती भी बना, आज वहाँ पे इतने सारे लोग हैं, कमा रहे हैं, अपना रोजी चला रहे हैं, अपने परिवार पाल रहे हैं। तो ये सब बाम का ही then है। आज सुपर मार्केट 1983 में, उन्नीस सौ तिरासी में सुपर मार्केट बसाया गया था, क्योंकि मैं बहुत छोटा था उस समय। और ये आरएसपी और बाम का ही then है कि आज यहाँ सुपर मार्केट इतना बड़ा एक जगह का सेंटर है, बिजनेस पॉइंट एक सेंटर है। और उसके बाद खोखला बस्ती, जहाँ पे जंगल था, वहाँ पे रातों रात काट के वहाँ पे केला का बगान लगाया गया। लगाने के बाद वहाँ पे लोगों को बसाया गया, जो आज खोखला बस्ती के नाम पे मशहूर है। तो तोरीबारी हो गया, खोखला बस्ती हो गया। आज जेडीए, आज टीएमसी वाले कहते हैं जेडीए, जेडीए तो बाम का ही then है। आरएसपी उसमें जब जोकिम बागला थे, हमारे चेयरमैन थे, फर्स्ट टाइम जेडीए बना था। और पानी का जो टैंकी मंगलाबाड़ी बस बना है, जहाँ से पानी सप्लाई होता था, वो बाम का ही then है। डालडाबाड़ी में जो पानी का टैंकी बनाया गया था, वो भी बाम का ही then था। तो आज बाम क्या नहीं किया है, बाम तो बहुत कुछ किया है, पर कहते हैं कि बाम कुछ किया नहीं है। आज बाम अगर नहीं करता तो ये इतने सारे जगहों में जो डेवलपमेंट है वो कहाँ से होता। आज बाम ही ऐसा है कि जो कहते हैं ना कि बाप कमा के रखा है तो बेटा बेटी उसको उड़ा रहे हैं।
तो बाम इतना दिन मतलब आप बोल रहे हैं काम किया गया, तो इनको क्यों जनता ने अब उसको नकार दिया, उनको हटा के नया सरकार बदल दिया, जिसका मुख्य कारण क्या है?
मुख्य कारण तो मुझे यही समझ में आता है कि शायद जनता भी सोच रही थी कि इससे भी बेहतर कोई कुछ काम हो तो नया सरकार नया कोई चांस दिया जाए, तो शायद इसीलिए या हमसे कहीं गलतियाँ हुई होगी जिससे जनता हमें नकार दी। तो इसको हम लोग सर झुका के सलाम भी कर रहे हैं कि चलिए हमको एक जनता ने एक रास्ता दिखाया कि उसमें हम हमारी जो त्रुटियाँ हुई है उसको हम फिर से सुधारें। तो कोशिश हमारा ये है कि हम सुधारेंगे उसको और 2021 का जो चुनाव है उसमें बेहतर से बेहतर हम लोग परिणाम लेके आएँगे।
तो आपका क्या उम्मीद रखते हैं इस जो बाम का बिगड़ा हुआ जो काम को सुधार हुआ है, इसका कुछ आप उदाहरण दे सकते हैं?
बाम का में सुधार सुधार हुआ है, पर कुछ जो रूलिंग पार्टियाँ हैं जो कर रही हैं, जिस हिसाब से एडवर्टाइजमेंट कर रही हैं और जयगांव में जो माहौल बना कर रखे हैं सब ये, तो शायद इसके लिए नहीं लग रहा है कि वाम फ्रंट इससे सहमत है और शायद जनता बहुत जल्द ही हमारी तरफ आकर्षित होगी, क्योंकि बाम अब याद भी कर रही है कि वाम फ्रंट में क्या अंतर था और आज के रूलिंग में क्या अंतर है, सरकार में अंतर है। तो शायद हम कोशिश प्रयास लगा हुआ है, कर रहे हैं कि हम जितना अच्छा हो हम बेहतर से काम करें और जनता हमारे साथ इस पंचायत चुनाव में ही पता चलेगा कि जनता हमारे कितने साथ है।
उनसे ये बातचीत में ये प्राप्त जानकारी हुआ है, उन्होंने इस आने वाले 2021 में बाम का अच्छा परिणाम होगा और इन्होंने ये भी कहा है कहा है कि ग्यारह बाई पाँच में उनका अच्छा विजय होने की दावा भी रखते हैं और उनकी उम्मीदवारी जितने भी खड़े हुए हैं इस जयगांव क्षेत्र ग्राम पंचायत में अच्छा परिणाम लेके विजय भी होंगे। और ये इन्होंने और एक आशा जताई है, इस बंगाल में गणतंत्र स्थापित करना है तो बाम ही आ सकेंगी और कर सकेंगी, इसके लिए जनता बाम को चुने।